सोचिए, एक सुबह आप अपने कंप्यूटर को ऑन करते हैं और देख रहे हैं कि आपकी सभी फाइलें लॉक हो चुकी हैं। अचानक एक पॉपअप मैसेज आपकी स्क्रीन पर दिखाई देता है, अपनी फाइल्स वापस चाहिए, 300 डॉलर का भुगतान करें। चौंकाने वाली बात यह है कि 2017 में ऐसा 2 लाख से ज्यादा लोगों के साथ हुआ। 150 देशों में इस रैंसमवेयर ने ऐसा आतंक मचाया जिसे हम आज भी याद करते हैं। स्वागत है आपका हमारे चैनल tech by cosmic पर, आपका अपना टेक्नोलॉजी गाइड।
Access granted.
आज हम आपको बताएंगे WannaCry रैंसमवेयर की वो चौंकाने वाली कहानी जिसने पूरी दुनिया को दहला दिया था, और साथ ही इस वीडियो में आप जानेंगे वो अनसुना राज जिसने इस खतरनाक हमले को रोकने में अहम भूमिका निभाई। सब कुछ शुरू हुआ एक गुप्त हथियार से। एनएसए, नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी, अमेरिका की सबसे ताकतवर एजेंसियों में से एक, ने एक साइबर हथियार बनाया था जिसका नाम था एटर्नल ब्लू। इसे विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में एक कमजोरी को टारगेट करने के लिए डिजाइन किया गया था। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आया जब शैडो ब्रोकर्स, एक अज्ञात हैकिंग ग्रुप ने इस हथियार को इंटरनेट पर लीक कर दिया और यहीं से WannaCry रैंसमवेयर की कहानी शुरू हुई। इसने इटर्नल ब्लू का इस्तेमाल करते हुए दुनिया भर के कंप्यूटर सिस्टम्स पर हमला करना शुरू कर दिया। लेकिन कैसे? क्या ये बस एक साधारण वायरस था या कुछ ज्यादा खतरनाक? चलिए इसे समझते हैं। WannaCry सिर्फ एक रैंसमवेयर नहीं था, ये एक साइबर हथियार था। जब भी यह किसी सिस्टम में घुसता, ये तुरंत उसकी फाइल्स को एनक्रिप्ट कर देता। यूजर की स्क्रीन पर सिर्फ एक संदेश दिखाई देता, अपनी फाइल्स वापस चाहिए, हमें 300 डॉलर बिटकॉइन में दें। लेकिन इसे रोकना इतना आसान नहीं था। WannaCry ने एक और खतरनाक हथकंडा अपनाया, यह खुद को एक वर्म की तरह फैलाता। जैसे ही यह एक सिस्टम में घुसता, ये उसी नेटवर्क में बाकी सिस्टम्स को भी स्कैन कर लेता और उन्हें संक्रमित कर देता। इसे फैलने के लिए किसी यूजर के क्लिक की भी जरूरत नहीं थी। अब सवाल यह है कि इतने सारे कंप्यूटर संक्रमित कैसे हुए? जवाब है लापरवाही। माइक्रोसॉफ्ट ने इस कमजोरी को ठीक करने के लिए मार्च 2017 एक पैच जारी किया था, लेकिन कई संस्थानों ने इसे समय पर इंस्टॉल नहीं किया और यहीं से विनाश का रास्ता साफ हुआ।
आइए अब जानते हैं कि इस हमले ने कैसे दुनिया को हिलाकर रख दिया। सोचिए, अस्पतालों की पूरी व्यवस्था ठप हो जाए। ऐसा ही हुआ यूके के एनएचएस में। ऑन ऑपरेशन कैंसिल कर दिए गए, मरीजों को बाहर कर दिया गया, डॉक्टर मरीजों के रिकॉर्ड तक नहीं देख पा रहे थे। रेनॉल्ट को अपने कई प्लांट्स बंद करने पड़े। फेडेक्स और टेलीफोनिका जैसी दिग्गज कंपनियों के सिस्टम डाउन हो गए। भारत, चीन, रूस और अमेरिका जैसे बड़े देशों में सरकारी एजेंसियों के सिस्टम प्रभावित हुए। यहाँ तक कि स्कूल और रेलवे जैसी सेवाएं भी रुक गईं। इस हमले से हुई कुल आर्थिक हानि चार अरब डॉलर तक मानी जाती है। लेकिन इस आपदा में एक उम्मीद की किरण भी थी। क्या आपको पता है कि WannaCry को रोकने में मदद कैसे मिली? जहां एक तरफ WannaCry पूरी दुनिया में तबाही मचा रहा था, वहीं दूसरी तरफ एक cyber security रिसर्चर जिसका नाम था मार्कस हचिन्स इस वायरस का अध्ययन कर रहे थे। उन्होंने WannaCry के कोड में कुछ अजीब पाया। इस वायरस में एक किल स्विच छिपा था। मार्कस ने एक डोमेन वेबसाइट देखा जिसे WannaCry बार बार एक्सेस करने की कोशिश कर रहा था। उन्होंने तुरंत उस डोमेन को रजिस्टर किया और जैसे ही यह डोमेन एक्टिव हुआ, WannaCry का संक्रमण धीमा पड़ गया। यह साइबर वर्ल्ड में एक बड़ी जीत थी, लेकिन यह कहानी यहीं खत्म नहीं होती। WannaCry ने हमें कई सबक सिखाए। अपडेट्स को नजरअंदाज न करें। माइक्रोसॉफ्ट ने WannaCry से पहले ही वल्नरेबिलिटी को ठीक कर दिया था, लेकिन जिन लोगों ने अपडेट नहीं किया वे इसका शिकार बने। साइबर सुरक्षा में निवेश करें। WannaCry ने साबित कर दिया कि साइबर हमले सिर्फ एक व्यक्ति या कंपनी को नहीं, बल्कि पूरे देशों को प्रभावित कर सकते हैं। डेटा का बैकअप रखें। अगर आपके पास बैकअप है तो रैंसमवेयर आप पर असर नहीं डाल सकता। सतर्क रहें। कभी भी संदिग्ध ईमेल अटैचमेंट्स या फाइल्स न खोलें। WannaCry ने हमें दिखाया कि इंटरनेट जितना ताकतवर है उतना ही खतरनाक भी। अगर हम सतर्क नहीं रहते तो अगला साइबर हमला और बड़ा हो सकता है। तो दोस्तों, ये थी WannaCry की कहानी। ये हमला सिर्फ एक चेतावनी नहीं बल्कि एक सबक था। अगर आपको यह वीडियो जानकारीपूर्ण लगा तो लाइक, शेयर और चैनल tech by cosmic को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं आपको यह वीडियो कैसा लगा, आप WannaCry के बारे में क्या सोचते हैं।